हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे चैनल bsc education lectures में। हम पढ़ रहे हैं BSc 2nd year maths 3rd paper unit second. ठीक है, इसके पहले हम और भी क्वेश्चन सॉल्व करा चुके हैं लाप्लास रूपांतरण के आधार पर। इसका अपन को क्या करना है, लाप्लास रूपांतरण ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये अपन bsc 2nd year के और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए। क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए यूनिट बाय यूनिट। सबसे पहले जो अपन को दिया वो लिख लेते हैं। ठीक है, सॉल्व पर चलते हैं, इसको किस प्रकार सॉल्व करना है ये देखते हैं। तो आप लोग वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट्स जरूर करें। F of t is equal to sine t cos t. ठीक है, इसको अपन को क्या चाहिए, लाप्लास रूपांतरण। F of t is equal to Laplace of sine t cos t, इस प्रकार लिख सकते हैं। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले आप लोग मतलब प्लेलिस्ट में जाकर फॉर्मूला याद कर लीजिएगा लाप्लास रूपांतरण के, वो इंपॉर्टेंट है, उन्हीं के आधार पर ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ठीक है, तो इसमें अपन क्या करते हैं ये देखो, अब देखो इसमें ऊपर दो का गुणा कर देते हैं और नीचे दो का गुणा कर देते हैं। L two sine t into cos t upon में क्या लिख सकते हैं टू, तो दो का गुणा दो का भाग ठीक कर सकते हैं। इससे अपन को मतलब क्वेश्चन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अपन ये कर दे, ये क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे अपन ये वाला फॉर्मूला बना सकते हैं, sine two theta is equal to होता है two sine theta into cos theta. ठीक है, तो इसलिए अपन ने ये दो का गुणा और दो का भाग कर दिया है। अब देखो एल वन बाई टू ये बाहर ले लेते हैं, वन अपॉन टू अंदर बचेगा अपना two sine t into cos t. अब इसको अपन क्या ले सकते हैं, ये साइन टू टी लिख सकते हैं, क्योंकि sine two theta is equal to क्या होता है, two sine theta into cos theta. तो one by two L of क्या लिख सकते हैं, साइन टू टी, थीटा के स्थान पे अपना क्या है, टी है यहाँ पे, ये तो अपन ने साइन टू टी कर दिया। यार समझ अपन ने ये वाली सरसमी का यूज कर ली। तो अब इसमें अपन वो वाला लाप्लास रूपांतरण का फॉर्मूला लगाएंगे, एल साइन ए टी वाला। तो L sine A T is equal to होता है अपना, तो यहाँ पे वो वाला फॉर्मूला एल, चूंकि L sine A T is equal to होता है अपना A upon P square plus A square. यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है, टू है, तो इस ये वाला फॉर्मूला लगाया। प्लेलिस्ट में ये सभी, आ, सभी फॉर्मूला दिए हुए हैं, तो आप लोग याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो इस आगे करते हैं वन बाई टू, फिर क्या बचेगा, L sine two T is equal to क्या है, ए अपॉन, यानी कि ए की वैल्यू क्या है अपनी यहाँ पे टू, तो two upon P square plus A का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर।
अब देखो आगे देखते हैं इसमें क्या होता है, one by two into two upon P square plus two का स्क्वायर यानी फोर का स्क्वायर, टू से टू कैंसिल कर देते हैं तो बचेगा one upon P square plus four. ये हो गया अपना answer. L sine t into cos t की वैल्यू। ठीक है, यहाँ तक ऐसे ये क्वेश्चन आगे भी और सॉल्व करने हैं, हम आप लोग के लिए और क्वेश्चन बता रहे हैं जो आप लोग स्वयं सॉल्व कीजिएगा और वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप लोग से अच्छे से समझ में आ जाए और नोट्स बनाते जाइएगा जिससे कि पेपर में आप लोग के लिए कठिनाई ना जाए और आप लोग अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व करते जाएं। ये आगे के क्वेश्चन है जो आप लोग को स्वयं सॉल्व करना है। क्वेश्चन है अपना sine two t into cos three t, उसमें केवल अपन को साइन टी और कॉस टी दिया जो अभी अपन ने क्वेश्चन सॉल्व किया है, इसमें साइन टू टी और कॉस थ्री टी लेना है। और सेकंड है sine t minus cos t का स्क्वायर, इसका लाप्लास रूपांतरण ज्ञात करें, यानी दोनों का लाप्लास रूपांतरण ज्ञात करना है। तो आप लोग उन फॉर्मूला का यूज करना जो हमने पहले लिखवाए हैं। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और यदि आप लोग से ये क्वेश्चन ना बनेंगे तो हम अगली वीडियो में आप लोग से आप लोग को ये क्वेश्चन सॉल्व करवा देंगे। Thank you.